सनातन धर्म में सावन महिना बेहत पावन महिना माना जाता है ऐसी माननेता है कि इस महिने में शिव की अराधना और पूजा अर्चना करने से महादेव की क्रिपा साक्षात बरस्ती है जब बात महादेव की हो तो उनके गर्दन में माला के समान लपेटे उस सर्प की याद भला कैसे ना आए इस महिने में नाग यानी सर्प का दर्शन होना भी शुब माना जाता है अब जड़ा सोचिये की अचानक एक नहीं दो नहीं बलकि दर्शनो सर्प एक साथ एक घर में आ जाए तो उस ग्री स्वामी का क्या होगा हलाकि सावन महिना की शुरुआत होने में अभी चंद दिन शेस है बावजुद इसके सापों का निकलना शुरू हो गया है अब जड़ा इस तस्वीर को देखिए साप ही साप सापों की पूरी टोली यह तस्वीर है मुजफर पुड के सरईया प्रकंड की जहां के खेरा गाउन निवासी चुलाई महतो के घर में गुरुवार के सुबह दरजनों साप अचानक दिखा सावन से पुर्व सापों का निकलना शुब तो माना ही जा रहा था मगर दूसरी तरफ सापों की टोली को देख ग्री स्वामी के अंदर डर भी उतना ही हो गया ग्री स्वामी ने इसकी सूचना जन सुराज कारेकरता किशोर कुनाल को दी सूचना पर पहुचे किशोर कुनाल ने घटना की सूचना बीडियो सरैया प्रभारी सीयो समेत कई अधिकारियों को दिया वडिय अधिकारियों के निर्देश पर परशू चिकित्सा पदाधिकारी डॉक्टर राजीव रंजन के नेत्रित्व में पहुची रेस्क्यू टीम ने 16 कोब्रा साप के बच्चे तथा 32 अंडे बरामत किये रेस्क्यू टीम चार घंटे की मशक्कत के बाद कमडे की खुदाई कर सांप और अंडे को मिटी के भीतर बने बिल से निकाला जिसके बाद ग्रिस्वामी ने रहत की सांस ली हालाकि सावन के पुर्म निकले सांपो की स्टोली को देख कोई इसे शुब संकित मान रहा है तो कोई महादेव की कृपा मान रहा है जाहिर सी बात है कि यह घटना इलाके में कौतुहल का विशय बन गया है इतना साथ पकड़ा गया है और हम लोगों ने धी थ्यूद्रे पकार के फेक दिये बाहर तो आप आपके आपसे जो अपने नाम बताया कि जंसुराज से किशोर कुनाल जी है वो किशोर कुनाल जी के दौरा और एकसी टीम के दौरा मदद मिला है आपको जी बिल्कुल मिला यहां ही थे दस वजे से हैं अच्छा और जंसुराज से आपको मदद मिला जी हां वो ही आया थे यहां पर हमारे एडियम सर आपदा प्रवंधन मुझवर्पूर के द्वारा मुझे सूचना मिले कि खेरा गौं में एक घर में घेर सारा साप का जखीरा निकल रहा है तो इस है द्वारा मोश्वर्पूर को दी उंके द्वारा निदेश पाते ही तुरत हम लोग व्या उपतस्तल पर देजी से आये लगभग अधा से पैंतिस मिनट के बीच में हम लोग अस्तल पर दो है और इस घर को जब हमने चानवीदन किया तो 32 अंडे जो फूड चुके थे मैं यह इंडियन कोबड़ा है और इस घर के तीम रूम को हम लोगों ने पूरे बारी बारी से गढ़धा कोन के इसके जो होते हैं जो जिसको बील काते हैं यह अपना बील नहीं बनाता यह चुहे के बील में राते हैं और उसमें के अंडे के अवसेज भी प्राप्त हुए जो कि तो इस परकार से यह इनके द्वारा बताया गया कि तेरह चौधा स्नेक लेट से यह कल अपने हाथ से लिए निश्राल हैविटेट में छोड़ दिया गया इनके द्वारा तो उस हिसाब से हम देखते हैं कि यह 32 और यह 15 इसमें से हम को मिले हैं तेरह चौधा यदी यह साब को बच्चे को पकर के यह दी बाहर रखे होंगे तो उस हिसाब से चल्कुलेशन सटीक बैटता है हो सकता है कि एक दो मॉटिलिटी भी हो फिर इनको मेरे गढ़्डे में और घर का जो फिर मिटी भराई होगा उसके लिए ब्लीटिंग कॉड़र इत्यादी का कहें कि शिरका हमारा बगल का पंचायत है खैड़ा पंचायत के खैड़ा गाओं से हमारे करीवी संजीत महतोजी पॉल किये कि वहिया ऐसे ऐसे हमारे घर में 15-16 सांप दिखाई दे रहा है तो हम लोग की तुरत हम पहुंचे 15-10 मिनिट में हम यहां पहुंचे और पहुंच कर इसका जयज दोनों के बाद इन्होंने फॉरस्ट विवा की जो हमारे डियोफो साभ है उनके माध्यम से राजीव सर यहां डॉक्टर राजीव सर आये थे स्नेक टीम में जिन्हों ने जो टीम का पड़त कर रहे थे टीम लीडर थे और उनके माध्यम से अभी देख रहे लिए इनकी और हम लोगों के लिए इतना सराहनी रहा है कि कितना भी धन्यवाद करें वो कमी है इस टीम को टाइमिंग भी कम रहा जैसे हम लोगों ने कॉल किया था इनको और मैं 10 वजे से यहां बैठा हूं और बैठने के बाद 10 वजे से ही कॉल किया लगभग 35 से 40 मिनिट मे और बहुत लगन से काम किया है और मेरा तो सेवा है काम करना और विशेश तो आपको घर वाले बताएंगे अच्छा रहा जो इस परिवार का डर मिटा और 16 साप का रिकोवरी यहां हुआ है इस डब्बे में अब इसको यह ले जाएंगे और जहां कहीं भी यह करेंगे और इस 16 साप तो मिला है इससे पहले 13 या 14 साप को इन्होंने पकर के फेका है मारा नहीं है पकर के जैसे ऐसे पकड़ा रहा था दो तीन दिनों से दिक्कत आ रही थी उसको फेक दिया